तो हम खाना खा के तो हमने कहा आशिक साहब अब मोहम्मद साहब क्या प्रोग्राम है? कि मैं ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੋ ਜਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ मतलब ਪਲੰਗ ਜੇ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਸੋ ਜਾਓ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਐਕਸਟਰਾ ਗੱਦਾ ਲਾ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੋ ਜਾਨਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਪਿੰਡ ਜਾਵਾਂਗਾ।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
ਪਿੰਡ मतलब है वो कहाँ डेरा बाबा नानक के पास था उनका गांव।
हम्म हम्म
ये भी डर लगे कि इनको तो यार आज ही मिले हैं, कहीं हमारे पास सामान समून है लेके ये कहीं रात को चले ही ना जाए, तो हमें डर लग गया।
हम्म, हाँ। हाँ।
तो लेकिन मैं तो रात को सो गया, मेरे को तो कोई थका हुआ था, मैं तो सो गया। ये सारी रात नहीं सोए, सुबह तक वो तो बेचारा आराम से सो गया।
हाँ।
तो हमारा वो जो शक था वो बेकार ही था, क्योंकि हम नए थे और वहाँ हमें मोहम्मद आशिक भी पहली बार मिला, या तो हमें कोई टेलीफोन मिल जाता भाई उनका भी हमारा दोस्त मोहम्मद आशिक है तो भी कोई बात थी, लेकिन वो ये ज़्यादा डरे, इन्होंने तो चाबी भी यहाँ डलाई रखी, फिर सोए भी मुश्किल से।
हाँ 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 हाँ। नहीं बिल्कुल। हम्म। हम्म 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 हम्म, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम्म।
अच्छा जी, सुबह हम उठे तो हमने कहा भी अब आप पीर साहब के पास चलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पीर साहब ने टेलीफोन कराया तो पीर साहब ने कहा जी मैं मतलब कमिश्नर है यहाँ, तो कमिश्नर को बुला लेता हूँ, तो वो आपको आगे बहावलपुर कमिश्नरी है ना, वहाँ टेलीफोन कर देगा तो वहाँ की व्यवस्था आपकी ठीक हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
हमने कहा यार ये तो अच्छी बात है, आगे के वो गांव में ही नहीं जाने देंगे क्योंकि पुलिस वाले रोकेंगे भी आप बॉर्डर पे कहाँ जा रहे हो, ये पुलिस वाले तो सारी जगह ले जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो उन्होंने वहाँ खाना गया, वो कमिश्नर साहब भी मिल गए, तो उन्होंने टेलीफोन वगैरह कर दिया बहावलपुर स्टेट में, बहावलपुर कमिश्नरी में।
हम्म।
और हम जी वहाँ फिर एक दिन रुक के, वहाँ जो हमें सबसे बड़ी दिक्कत जो आई वो आई थोड़ी सी देर बाद में ही, जहाँ भी जाना हो थाने में रिपोर्ट करो।
हम्म।
ये एक अजीब स्थिति है, मेरे ख्याल में यहाँ भी ऐसा ही होगा, लेकिन यहाँ इतना नहीं है जितना वहाँ है, क्योंकि वहाँ तो हर एक आदमी के पास आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी कार्ड है।
हम्म हम्म।
यहाँ अपने आइडेंटिटी कार्ड बने हुआ ही नहीं, तो यहाँ तो जो आते हैं वो चंडीगढ़ का कह के यहाँ भी गांव में ही आज चले जाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म
अपने यहाँ कोई किसी की पाबंदी इतनी नहीं है जितनी वहाँ पाबंदी है। तो हम फिर वहाँ से डिस्चार्ज सर्टिफिकेट लिया, भाई हम जा रहे हैं फलानी जगह जा रहे हैं, मतलब यहाँ से जा रहे हैं, कूच कर रहे हैं।
हम्म
वहाँ जाके वहाँ गांव में गए तो वहाँ भी थाने में हमें ना बहावल नगर में थाने में जाके रिपोर्ट करनी पड़ी।
हम्म। हम्म।
लेकिन एतवार था, लेकिन वो मैसेज गया हुआ था एसपी के पास, तो वो दफ्तर खुला ही था हमारे लिए, तो वहाँ भी हमें कोई दिक्कत नहीं हुई।
हम्म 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 हम्म। दिक्कत नहीं आई। हम्म हम्म
और फिर गांव में गए तो भी नहीं आई। अच्छा, एक और नज़ारा वहाँ देखा हमने, वहाँ हम चाय चुय पी रहे थे, तब एक आया मौलवी साहब।
हम्म।
तो मौलवी जो पढ़ाते हैं ना,
हाँ जी।
कह जी बड़ी ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਆਏ ਔਰ ਇਸ ਬਾਰਡਰ ਏਰੀਆ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ है, लेकिन हम एक ही माँ बाप की औलाद हैं सारी, फिर हम क्यों लड़ रहे हैं?
हम्म।
मतलब है भी हम भी तो हिंदू ही थे।
हम्म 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 हम्म।
ये बातें मतलब भी हम आपस में भाई भाई क्यों लड़ रहे हैं?
हम्म।
अब तो भाई भाई लड़ते हैं ना, भी वो मुसलमान मुसलमान हो गए, वो हिंदू हो गए, लेकिन जब सारे ही निकले ही वहीं से हैं तो फिर वो थाने में कह रहा था डीएसपी एस एसएचओ के सामने ये बात, वरना अमूमन कह, कहने।
हम्म। हम्म हम्म हम्म, हम्म, अच्छा। कहने की हिम्मत नहीं करते हैं। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा जी, फिर हम पुलिस वाले हमारे साथ एक दो सिपाही करके हमें वहाँ गाड़ी तो हमारे पीर साहब की गाड़ी थी, उन्होंने गाड़ी भी दे दी इतने 200-300 किलोमीटर।
हम्म। हम्म हम्म हम्म, हम्म।
फिर हम गांव में गए जी, ईंट आंट कोई भी नहीं, कुछ भी नहीं, कच्चे कच्चे से घर सारे ही ऐसा उस टाइम पक्के थे।
तो आपके के घर पक्के थे उस टाइम? अच्छा।
तो कोई वहाँ बड़ी समझ नहीं आई, लेकिन फिर पुलिस वाले वो गए, आवाज़ दी, नंबरदार जी ਘਰ ਹੋ ਕੇ ਤੁਸੀਂ।
हम्म।
ऐसे लगा गांव में कोई आदमी नहीं है।
अच्छा।
पुलिस के सिपाही को देख के ऐसे लगा जैसे गांव ये सारा उजाड़ है, गांव गांव में कोई रहता ही नहीं।
हम्म।
हमने कहा यार गांव में कोई नहीं रहता। फिर अंदर से वो एक औरत बोली कि जी वो तो नंबरदार जी तो बाहर गए हैं। तो फिर वो सिपाही कहने लगे ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਹੈ ਪੁਰਾਣਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹਿੰਦੂ ਆਏ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਹੈ ਕੋਈ? तो फिर लोग इकट्ठे हो गए।
ठीक है।
फिर एक वो पुराना, हाँ, काले खां, वो सबसे पुराना आदमी, वो हमारे गांव में नहीं रहता था, कि पड़ोस अड़ोस पर गांव में।
हम्म। हम्म।
वो कहता था जी आपके एक आपके बुज़ुर्ग दो नौजवान से छोरे थे, वो बंदूक हाथ में और घोड़ी पर चढ़ के हमें डंगर नहीं चराने देते थे, हमें भगा देते थे, हमें उनसे गिला है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा जी वो तो गिला होगा।
अच्छा।
मैंने कहा आपको कोई इधर उधर जानकारी है कोई हिंदुस्तान में?
हाँ।
तो हिंदुस्तान में उसने बताया एक हमारे इस साइड में रिश्तेदारी है, गांव खानपुर है, उसमें नंदराम नाम थे, वो काफ़ी बड़े आदमी थे।
हम्म।
तो कह मैं नंदराम नूं तो जानदा सी, वो जिंदा है? वो ना भी वो तो मर गए।
हम्म।
बोले अच्छा अच्छा। वो बानवे साल का था।
ठीक है।
तो फिर, फिर सारे चारपाई ले आए और गांव के बीच में जो जगह होती है ना, खाली जगह होती है, चौक चौपाल वो, तो वहीं पाँच दस चारपाई, सारे बच्चे और लोग वाग सारे ही वहीं आ गए, बातें हमारे से करने लगे।
हम्म। खाली चौक चौपाल कुछ, हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो फिर वहाँ हर एक ही कहे कि जी साडे घर चाय आके पियो, साडे घर चाय पियो।
अच्छा, तो मतलब एक इज्जत वाला भाव जागने लग गया दोबारा से।
हाँ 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 हाँ।
ठीक है।
तो हम एक घर में चाय पीने भी गए।
हम्म।
तो लेकिन उसमें इधर से उधर से हमें कोई फ़र्क नहीं लगा। एक बात का फ़र्क लगा कि अपने इधर पजामा पहनते हैं, वहाँ सलवार पहनते हैं,
हम्म। अच्छा,
और मोटे तौर पे कोई फ़र्क नहीं।
पहरावे का फर्क लगा आपको, बाकी बोलचाल में, उसमें रहने सहने में सारी चीजें।
और वो हाँ, वो करीब करीब ऐसा ही था।
हाँ।
ठीक ढंग के आदमी हैं, वो किस तरह से रहते हैं, गरीब आदमी कैसे रहते हैं, ये है।
जी। हम्म।
और एक हमें फ़र्क ये लगा कि वहाँ विकास नहीं हुआ।
ओके।
तरक्की जो है वो जैसे सड़कें हैं, बिजली है, वो हम उन गांव में गए, वहाँ ना तो सड़क थी, ना पक्की सड़क, ना स्कूल, ना वाटर वर्क्स, ना कोई बिजली, कुछ भी तो नहीं।
हम्म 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 हम्म
तो हमारा जो मुकाबला कंपैरिजन करें तो वो बहुत पिछड़े हैं।
हम्म हम्म
सारी हालात में वो काफ़ी लोग पिछड़े हुए हैं।
हम्म हम्म,
और एक जो हमें और पता लगा, वो जो हमें बताया गया उसमें कितनी सही बात है गलत है, कि वहाँ अयूब खां थे, उन्होंने वो जो बॉर्डर की ज़मीनें थी वो फौजियों को, पूर्व सैनिक हैं, उनको अलाट कर दी।
अच्छा।
एक दो बरबे तो जो ऑफिसर है, जैसे लेफ्टिनेंट है, कैप्टन है, कर्नल है, मेजर है, उनको, और एक मरबा जो सिपाही है, थ्रू आउट मतलब है रण कच्छ से लेके गुजरात से लेके और जम्मू कश्मीर तक बॉर्डर पे उनको कर दिया। और वहाँ कोई, वहाँ कोई हमें खेती बाड़ी नज़र नहीं आई, बकरी चर रही थी और बस हालात कुछ अच्छे नहीं नज़र आए।
हम्म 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 हम्म।
हाँ,
तो <clears throat> आपने वहां पे कितने दिन रहे आप उस गांव में?
गांव में तो हम उसी टाइम आ गए थे। ये वहाँ गांव,
तो फिर आपके घर का कुछ पता चला, ढूंढा आपने?
हाँ पता चल गया था।
हम्म।
एक मकान पक्का था हमारा, और तो तोड़ ताड़ दिए थे, एक कम कोठा था वो हमें मिल गया था।
हम्म। अच्छा।
हाँ, और जो अलग अलग डिवीज़नें थी हमारे दादाजी के, ताऊ जी के, और वो भी हमें मिल गए थे, क्योंकि वैसे ही दीवारें सी पक्के पक्के हमारे बाहर कमरे थे और बड़े दरवाजे वगैरह थे, वो सारे ईंटें ले गए थे।
हम्म।
इधर वाले अंदर के घर था, उस वाले भी एक कोठा छोड़ा और बाकी ले गए थे।
हम्म। हम्म।
वहाँ तो हम दो तीन घंटे रहे। <clears throat> फिर बॉर्डर की तरफ से होके हम वापस थाने गए।
हम्म। हम्म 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 हम्म
थाने में हमने वो सारी बात चलान लिखाया कि हम आए और हम वापस जा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
और फिर हम बहावलनगर चले गए। रात को हम बहावलनगर ठहरे और पीर साहब के रिश्तेदार थे, काफ़ी बड़े ज़मींदार थे, दो ढाई हज़ार एकड़ ज़मीन थी, उनके यहाँ रात को ठहरे।
हम्म
और उन्होंने बेचारों ने सेवा बहुत अच्छी करी, मतलब जैसे कोई बहुत अच्छे मेहमान आए ना, इस तरह से अच्छे कपड़े लत्ते खाने पीने में।
हम्म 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 जी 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 हम्म हम्म
अच्छा, खाने पीने में ये था कि वो कहने लगे कभी ठीक है खाना हम इकट्ठे ही खा लेते हैं, तो वो मीट माट बनाया, परात में खाया, तो वो कहने लगे आ जाओ खाओ, तो मैंने हमने भी सोचा चलो खा लो, बीच में ही ये तो खाते नहीं थे, मैंने तो बीच में ही खा लिया।
हम्म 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 अच्छा। <laughs>
अच्छा <clears throat> तो इस तरह से वहाँ मतलब है। और जो हमारा मकान था बहावलनगर में, उसको हमारे उसने इनके पिताजी थे वो रहते थे, सातवीं क्लास में पढ़ते थे, और एक हमारा सेठ था वो दसवीं में पढ़ता था।
हम्म।
उन्होंने बताया था भी वहाँ तुम्हारा मकान था, बाद में हमें पता भी लग गया भी मकान था, और वो उस मकान पे फ़ोटो हमने लेके आए।
अच्छा।
तो हमने कहा भी दो मकान थे हमारे, तो एक में वो इंस्पेक्टर रहता था पुलिस का, उसको दे रखा था, एक में हमारे ताऊ जी रहते थे, उसमें कुई थी पानी की।
अच्छा।
वो कहने लगे जी ये दोबारा बना लिया उसने, मतलब है इसने बना लिया, तोड़ के बना लिया, ये दो थे पार्टीशन।
हम्म हम्म तोड़ के जो भी है दोबारा बनाए हाँ। हम्म।
और उन्होंने जो बताया कि जी वहाँ से दो गली छोड़ के राइट को है, इधर से दो गली छोड़ के लेफ़्ट को है, वो घर हमें मिल गया। लेकिन हमें ये हैरानगी की बात आई कि उसने कहा जी स्टेशन से आओगे तो जहाँ मतलब है बाज़ार ख़त्म होता है, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जो बाज़ार ख़त्म होता था वो बाज़ार वहीं उन्नीस सौ सत्तावन में भी ख़त्म हो गया। अब तरक्की दे सतानवे में, पचास साल बाद।
उन्नीस सौ सत्तानवे। मतलब कहने का तात्पर्य आपका ये है कि प्रगति नाम की चीज नहीं हुई, वो वैसी की वैसी ही है जैसी सन सैंतालीस में थी।
नहीं थी। अब वैसे कि सैंतालीस में, सैंतालीस में जहाँ बाज़ार, मैंने कहा वो बाज़ार वहाँ ख़त्म होता है, क्या वहाँ वहीं ख़त्म होता, तो वो पहले भी वहीं ख़त्म होता था।
हम्म। हाँ।
हाँ बोले जी पहले ही वहीं ख़त्म। अब आपने देख लो, चाहे फतेहाबाद ले लो, सरसा ले लो, कोई शहर ही तीन तीन चार चार किलोमीटर तक प्रगति, हाँ प्रगति हुई है और वो सामने दिखाई देती है, आमदनी भी सामने दिखाई देती है, लोगों की रहन सहन बर्ताव, पढ़ाई लिखाई।
हम्म। हम्म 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 हम्म, हम्म। चीजें बहुत बिल्कुल बिल्कुल प्रगति तेजी से हुई है, देती है, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म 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 हम्म
यदि हम हमारे यहाँ से कोई चीज़ जाए वो उनको सस्ती पड़ती है। अब उदाहरण के तौर पे हमने वहाँ पता किया, हमने कहा जी साइकिल यहाँ कितने की मिलती है?
हम्म
बोले छत्तीस सौ की मिलती है उस टाइम।
हम्म हम्म हम्म।
हमारे यहाँ बारह सौ की मिलती थी,
अच्छा, तीन गुना महंगा।
तीन गुना ही महंगा। अब छत्तीस सौ की बने, यदि हमारे यहाँ से साइकिल जाए तो वह चौदह सौ पंद्रह सौ को मिल सकती है वहाँ। अच्छा, लोगों की बात देखो, हिंदुस्तान के लोग और पाकिस्तान के लोग, वो दोनों आपस में मिलना चाहते हैं।
हम्म।
प्रेम भाव है, नफरत नहीं है।
मेरे पास एक फ़ोन आया था पाकिस्तान से कुछ टाइम पहले, तो उन्होंने बोला कि मेरी दिली इच्छा है कि मेरे जीते जी बॉर्डर ख़त्म हो जाए, ये बॉर्डर्स को मैं ख़त्म होते देखना चाहता हूँ।
हाँ हाँ
लोगों की इच्छाएं हैं ऐसी हैं कि वो नहीं चाहते कि बॉर्डर हो, लेकिन खैर।
हाँ। देखो इसका मतलब क्या है कि जे बात आर्थिकता पे आई, आमदनी पे आई, तो तो बॉर्डर ख़त्म होगा।
हम्म हम्म
और जैसे जर्मनी में ख़त्म हो गया बॉर्डर, बर्लिन का दीवार बनाई थी कम्युनिस्टों ने, के नाम कैपिटलिस्ट का नाम, अमेरिका रूस ने, जब उनको पता लग गया भाई आर्थिकता पे वो तो पीछे रह रहे हैं और हम आगे जा रहे हैं, तो एकदम इकट्ठे हो गए।
हम्म हम्म, हम्म, बनाई थे। हम्म इकट्ठे हो गए।
तो यहाँ भी ऐसा ही होगा कि हमारे मुसलमान भाई क्यों, हमारे हिंदुस्तान के भाई तो ठीक हो रहे हैं, पढ़ाई भी हो रही है, आगे भी बढ़ रहे हैं, तरक्की भी हो रही है, हैं?
हम्म पढ़ाई भी हो रही है। मेन बात तो शायद एजुकेशन की ही है। एजुकेशन वहां पे नहीं है, जिस वजह से गुमराह होते हैं वो।
एजुकेशन भी है, वैसे भी उनको मतलब है प्रताड़ित किया जाता है। आर्मी है, आर्मी के पीछे आ, पुलिस के पीछे आर्मी है, तो फोर्स हो गया, तो पुलिस से भी डरते हैं, आर्मी से तो डरना ही था।
हम्म हम्म। खैर, एक मुझे जितना पता है कि 20% हिंदू थे जब पार्टीशन हुआ, तो अब शायद एक या दो प्रतिशत ही वहां पे रह गए हैं, अभी रह गए हैं।
तीन परसेंट तीन परसेंट रह गए। हाँ
तो आंकड़ा कम हुआ, या तो उनको मार दिया गया या उनको बदल दिया गया, उनका धर्म परिवर्तन कर दिया गया, उनकी लड़कियों से शादियां कर ली।
हाँ,
खैर ये राजनीतिक बातें हैं, सुनी सुनाई हैं, या खैर आंकड़े बताते हैं।
वहाँ मतलब है जो आदमी असरदार है वो कुछ ही करे, उसको कोई रुकावट नहीं। हमें पूछा गया कि जी आपके दिहाड़िया दिहाड़ी मांग लेंदा है?
हम्म
हमने कहा जी दिहाड़िया तो दिहाड़ी मांगेगा, उसमें हमारे क्या रोब है, वो काम करेगा, वो हमारे दिहाड़ी लेगा।
हम्म मांगेगा बिल्कुल। हम्म
तो कह ਤੁਹਾਡਾ तो फद्दू राज है,
अच्छा।
दिहाड़िए दी हिम्मत की हुई दिहाड़ी मांग ले। तो बताओ,
हम्म
उस टाइम अपने यहाँ मेरे ख्याल में नब्बे रुपये की दिहाड़ी थी,
हम्म
सौ रुपये, वहाँ सत्ताईस रुपये में वो ले जा रहे थे। हमने पूछा भाई ये आप कितने में ले जाते हो? सत्ताईस में। सत्ताईस में वो ले जा रहे थे जो अच्छे भले आदमी थे और जो बदमाश है, गुंडे थे या पुलिस के साथ मिले हुए थे, वो तो मुफ्त में ही कर रहे थे।
मुफ्त में ले जा रहे थे। हम्म, हम्म,
वो तो कह रहे तू नहीं मानता तो संकट ले ऐसे पैर बंद दो कंजर दे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अब वो बात हो गई तेईस साल की, शायद थोड़ी सी परिवर्तन आया हो, लेकिन लगता नहीं कि वो परिवर्तन पाकिस्तान में आएगा।
हम्म, हम्म,
क्यों हर बात में जम्मू कश्मीर और हिंदुस्तान से नफ़रत, ये जो नफ़रत के ना बुनियाद पे हिंदुस्तान पाकिस्तान हुआ था वो आज भी बरकरार ऊपर के लेवल पे
हम्म, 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 हम्म। तो ये कह सकते हैं कि जो अमीर है वो बहुत अमीर होता जा रहा है वहां पे, और जो गरीब है वो दबता जा रहा है, वो बहुत ही गरीब होता जा रहा है।
बिल्कुल जा रहा है, बिल्कुल आ रहा है,
तो ये बहुत बड़ा एक फर्क जो है वो आता जा रहा है।
फ़र्क है, आ, आता जा रहा है। अब अपने देख लो, हमारे यहाँ एरिया में जो बड़े ज़मींदार थे जिनके 2000 एकड़ ज़मीन थी, उनको 100 एकड़ रहने, सौ सरप्लस कानून लागू हो गया।
हम्म, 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 बीस से ज़्यादा रख नहीं सकते।
पंद्रह चार उन्नीस सौ तिरपन को सौ एकड़ से ज़्यादा नहीं, फिर आया साठ एकड़, फिर आया चौंतीस एकड़, अब आया अठारह एकड़।
हम्म,
अठारह एकड़ दो फसलें, अठारह एकड़ से फालतू नहीं रहा। वहाँ चाहे दो हज़ार की तीन हज़ार कर लो, और तीन हज़ार करेंगे ही क्यों कि आमदनी उनकी हो रही है, कमाई लोग कर रहे हैं, लेबर एक्सप्लॉयटेशन है और बेचारों गरीबों की नुकसान।
हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। हम्म,
जब गरीब उठेगा ना पाकिस्तान में, कहेगा भाई हम तो हिंदुस्तान में भाग के जाएंगे, हम वहाँ क्यों नहीं जा सकते, हम यहाँ तो दिहाड़ी तुम देते हो पचास रुपये और वो देते हैं ढाई सौ रुपये, तो अपने आप भाग के आएंगे।
नुकसान हो रहा है। हम्म, हम्म। तो वैसे भी वहाँ की करेंसी कमज़ोर है हमारे यहाँ से।
हाँ, कमज़ोर है, बढ़ती जाएगी। अब जो आज हमारे जो जो पैसे इकट्ठे, जो हमारा रिज़र्व है, जो पैसों का रिज़र्व है, वो हमारा साढ़े पाँच सौ अरब डॉलर है,
हाँ। हम्म,
साढ़े पाँच सौ अरब डॉलर। और उन वो जो कि हमारे कम से कम दो तीन साल तक लगातार हमें सपोर्ट कर सकता है, और उनका तो दो महीने का ही नहीं है।
हम्म, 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 हम्म।
तो जो मतलब है व्यवस्था है वो वहाँ काफ़ी चिंताजनक
चलिए, तो अभी आपके थोड़े राजनीतिक थोड़ी बात कर लेते हैं हम। तो राजनीति में किस तरह से आए आप यहाँ आने के बाद?
है। राजनीति में तो जब हम पढ़ते थे दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे तब भी हमें कहा भी आप चुनाव लड़ो, ये करो, तो वहाँ भी मैंने चुनाव वगैरह लड़िया।
हम्म,
और चुनाव जो एक आदमी चाहे पंच का ही लड़ ले, फिर खुरक हो जाती है भाई, फिर खाज जैसे ये खुरक है ना, ये ये खुरक हो जाती है।
हम्म, <laughs>
तो फिर हमने यहाँ आके भी देखा भी चलो यहाँ भी शुरू करें, तो इधर उधर कर करा के फिर मैंने चुनाव लड़िया था पहला
हम्म, हम्म,
उन्नीस सौ सत्तावन नहीं उन्नीस सौ इकहत्तर में।
इकहत्तर में।
उन्नीस सौ सेवेंटी वन में पंचायत समिति का चुनाव लड़ा था डबवाली से।
ठीक है। हाँ हाँ हाँ।
तो डबवाली से तो फिर धीरे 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 मतलब आगे बढ़ते गए।
हम्म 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 बढ़ते गए।
फिर ज़िले के कांग्रेस के प्रेसिडेंट हो गए, सरसा डिस्ट्रिक्ट बने।
हम्म
तो फिर आगे ज्यों ज्यों धीरे धीरे अपना स्थान बनाते गए।
हम्म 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 हम्म। खैर फिर आप दो दफ़ा मंत्री भी रहे।
हाँ।
चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो आपका सफ़र जो था पाकिस्तान से आने का, फिर वहाँ से यहाँ आने का, फिर वापस जाने का, आपने हमारे साथ शेयर किया, बहुत अच्छा लगा।
धन्य
और दिल की बातें आपने की। ये बातें हमें किताबों में नहीं मिलेंगी, ना हमें कहीं देखने को मिलेंगी, ना सुनने, क्योंकि ये चीज़ें सिर्फ बीती हुई हैं।
बीती हुई।
बीती हुई चीज़ें वही बता सकता है जिसके साथ बीती हुई है।
बीता है हाँ बीती।
तो पाकिस्तान में कभी आपकी वीडियो कॉल के ज़रिए बात की किसी ने आपसे, या फ़ोन के ज़रिए बात की कि आप घर दिखाते हैं या आप ऐसे करते हैं?
हाँ हाँ मोहम्मद आशिक था, वो अब डेथ हो गई, वो हमारा दोस्त था ना, जो हमें दस दिन तक साथ रहा वो।
हम्म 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 हम्म,
वो बात तो उस वाली भूल ही गए हमें।
हाँ हाँ।
वो हमारे का जब वहाँ हमें हवाई अड्डे से लाहौर से लिया, उसके बाद में हम अपने गांव गए, वो साथ गया, फिर वापस आए तो साथ आया, फिर हम इस्लामाबाद गए तो इस्लामाबाद साथ गया।
हम्म ठीक है। तो वो किसकी तरफ से आया था? अरेंज किसने किया था वो आशिक को, बंदे को?
वो आशिक को यहाँ हमारे दोस्त हैं इसी गांव में, करी वाले गांव में, उनके पास आता रहता था,
अच्छा। तो वो अच्छा यहाँ हिंदुस्तान आता था वो।
हिंदुस्तान आता, तो इसलिए उनसे संपर्क था, उन्होंने उसको कहा।
अच्छा। ठीक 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 ठीक।
तो आजकल एक घंटा भी टाइम निकालना मुश्किल है, उसने बेचारे ने दस दिन लगाए और फिर वो हमारे पास बहुत बार आया इधर।
टाइम निकालना बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। अच्छा इधर। अच्छा ठीक है।
हाँ, वो कम से कम हमारे पास चार पांच बार आया, यहीं रह, रहता रहता है, खाना भी यहीं खाता रहा है, तो बहुत बढ़िया आदमी।
हम्म हम्म हम्म
अब उसकी डेथ हो गई और डेथ होने के बाद फिर मैंने टेलीफोन किया था।
ओके। हम्म
फिर उनकी जो मिसेज हैं, बड़ी मिसेज, उनके दो तीन होती हैं ना मिसेज, तो दो हैं उनके, तो उनकी मिसेज बोली, तो हमने कहा जी आपने हमें बताया ही नहीं और हम तो पत्र लिख सकते हैं आपको, और ये हमारी फीलिंग है, वो हमारा दोस्त था, तो हम उसके लिए बड़ा अफसोस है हमें, और मैं पत्र भी आपको लिख, मैंने उनको लेटर भी लिखा।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म
फिर उन्होंने कहा जी कि वो हमारी बहन है, उनसे बात करो, क्यों वो पढ़ी लिखी होगी, मेरे को अंदाज़ा नहीं भी वो बुज़ुर्ग थी और वो पढ़ी लिखी थोड़ी सी होगी, तो उससे बात करी।
हम्म हम्म हम्म
फिर मैंने उससे बात करी तो वो कहने लगे जी हमें पता है आपके पास आते जाते रहते थे और आप इनके साथ वो गए थे, वो भी हमें बताते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो उसने बेचारी ने बात सारी बात।
हम्म हम्म। चलिए अब कंक्लूजन पे आते हैं। लास्ट में एक बस छोटा सा सवाल कि जो भी हुआ, आज़ादी मिली, अंग्रेज़ गए, उन्होंने पार्टीशन किया, पंजाब उधर चला गया, सब पार्टीशन हो गया।
हाँ।
तो आपकी कोई ऐसी इच्छा है कि ऐसा होना चाहिए, या आपके अपने व्यूज़ क्या हैं कि ऐसा होना चाहिए कि पार्टीशन जैसे बॉर्डर ख़त्म हो या फिर उन वो लोग इधर आ सके, हम उधर जा सके, कुछ ऐसा होना चाहिए
बिल्कुल होना चाहिए। ऐसा है कि जब तक नहीं होगा उतने तक हिंदुस्तान को भी परेशानी है और उनको भी परेशानी,
बॉर्डर की वजह से?
बॉर्डर की वजह से। ये टेंशन है, ये टेंशन किस बात की, क्यों? आज सारे लोग चाहते हैं कि हम अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, अच्छे रहें, अच्छे मकान हों, तो फिर इनसे तो अच्छे मकान नहीं बनेंगे। क्यों? कि ये तो बारूद ही लेगा, बारूद से मरेंगे।
हम्म,
आज पाकिस्तान को एटम बम की क्या ज़रूरत है हिंदुस्तान के साथ ठीक हो तो?
हम्म,
कितना एक एटम बम बनाने में कम से कम पैसे लगते हैं तो दस हज़ार करोड़ रुपए लगते हैं।
यानी कि जो पैसा हथियार खरीदने में, बॉर्डर की सुरक्षा करने में खर्च हो रहा है, वो एजुकेशन पे खर्च हो सकता है, विकास पे खर्च हो सकता है, बिजली, पानी, आर्थिक सुविधाएं लाने में खर्च हो सकता है।
इतने पैसे उनकी आर्थिक, हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल हो सकता,
तो चीज़ें मूव करेंगी, चीज़ें बदलेंगी।
हाँ,
चलिए,
बहुत अच्छा है। ये बॉर्डर ख़त्म होगा तो उनकी भी आर्थिक दशा सुधरेगी, अपनी भी सुधरेगी। आज कितने फौजी क्या नाम बर्फ़ में अंदर खड़े हैं चीन के साथ।
हम्म हम्म सियाचिन में माइनस
चीन तो चीन तो और टाइप का आदमी है, वो सुधरने वाला या नहीं है वो तो अलग कहानी है, लेकिन पाकिस्तान तो हमारा है,
हम्म, हमारा है बिल्कुल।
तो अच्छी बात है यदि ये ठीक हो जाए तो बड़ी बड़ी हम तो परमात्मा से, खुदा से ये आ, आ, करते हैं कि हम इकट्ठे हो जाए।
ओके, तो आ, सर आपने एक बुक भी लिखी है, हमें बुक के बारे में कुछ बताइए।
हाँ, ये किताब मैंने लिखी है, इसमें मेरी पाकिस्तान की यात्रा है वो पूरे डिटेल है, जहाँ कहाँ कहाँ गए, कैसे कैसे गए।
ओके। हम्म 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 हम्म
और इसमें वैसे ये जो फ्रंट पेज है ये तो यादों के झरोखे से लिखा है, और ये Jagdish Nehra, और ये वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट अपने Haryana में आए थे, तो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट के साथ ये प्रिस्टन है उनके नाम उनके।
हम्म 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 ठीक ठीक ठीक।
और पाकिस्तान की मेरी और भी यात्राएं हैं, कोई अमेरिका की यात्रा, कनाडा की यात्रा, कोई कोरिया की यात्रा, तो मैं सारे कम से कम पंद्रह बीस मुल्कों में फिर फिरा हुआ हूँ।
हम्म अच्छा,
तो ये सारी यात्राएं भी इसमें काफ़ी हैं और ये आपको मैं भेंट करना चाहता हूँ।
चलिए, शुक्रिया सर, शुक्रिया।
इसमें पाकिस्तान की है यादें हमारी।
ठीक, टाइम निकाल के दिया और आपने जो संदेश दिया लास्ट में वाकई दिल को छू गया, बहुत अच्छा था। और हमारी भी दिली इच्छा यही है कि यही बात हिंदुस्तान की सरकारों को के पास जाए और पाकिस्तान की सरकारों के पास जाए और कोई ऐसा बीच का रास्ता निकले कि फिर से अमन, शांति और वो सारी चीज़ें हो सके। शुक्रिया।
धन्यवाद, थैंक यू.